हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Mutual Fund को लेकर। आखिर Mutual Fund क्या होता है और किस तरीके से काम करता है, Mutual Fund हमें क्या करना चाहिए कि नहीं चाहिए, तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पर SBI YONO application को ओपन कर लिया है। यहाँ पर देखने को मिल रहा है इन्वेस्ट का ऑप्शन। मैं इन्वेस्ट वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कर रहा हूं तो मैंने यहाँ पर साढ़े तीन लाख रुपए का यहाँ पर निवेश किया था और 11 मंथ में यहाँ पर मेरी जो अमाउंट हो गई है वो हो गई है चार लाख सत्तानवे हज़ार आठ सौ तिरासी रुपये, जो कि आप यहाँ पर लाइव देख पा रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आप देख ही पा रहे हैं कि आखिर मुझे यहाँ पर कितना प्रॉफिट हो गया है। ठीक है, लमसम यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो गया है साढ़े तीन लाख रुपए पे ग्यारह मंथ में। ठीक है, अब यहाँ पर ये प्रॉफिट कैसे हुआ है और एक्चुअली में Mutual Fund काम किस तरीके से करता है, Mutual Fund हमें करना चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है, वो चलिए हम जान लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर ये वेबसाइट है यहाँ पर ओपन कर ली है और अब हम बात कर लेते हैं कि Mutual Fund में जब हम पैसे को निवेश करते हैं, ठीक है, तो जो Mutual Fund मैनेजर होता है वो अपनी यहाँ पर कमीशन काट लेता है और बाकी जो पैसा है आपका अलग-अलग जगह पैसे को लगा देता है। ठीक है, जैसे कि किसी भी company के शेयर खरीदना, सोना खरीदना या फिर Mutual Fund में कोई अन्य स्कीमें चल रही हैं वो वहाँ पर पैसे लगा देता है। ठीक है, वो पैसे को जमा करके नहीं रखता है। ठीक है, अब वो पैसे कहाँ कहाँ लगाता है, जैसे कि गोल्ड खरीदना है यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसी के साथ में किसी भी company के शेयर खरीदना, शेयर और स्टॉक एक ही चीज़ होती है, इसी के साथ में Mutual Fund में पैसे को लगाना और भी कई सारी स्कीमें हैं। ठीक है, अब ऐसे में हम मान लेते हैं जैसे कि हमने एक लाख रुपए यहाँ पर जमा किए Mutual Fund में। ठीक है, अब वो Mutual Fund में जो फंड मैनेजर है, ठीक है, वो क्या करेगा, आपके पैसे को डिवाइड कर देगा कम से कम चार जगह। ठीक है, अब चार जगह यानी कि एक लाख रुपए को वो चार जगह डिवाइड करेगा अलग-अलग कैटेगरी में। ठीक है, इसी के साथ में पच्चीस हज़ार रुपए है वो आपके गोल्ड में लगाएगा अलग-अलग जगह। ठीक है, इसी के साथ में पच्चीस हज़ार है वो आपके स्टॉक यानी किसी भी company के शेयर खरीदने में लगाएगा अलग-अलग जगह, कम से कम दस दस जगह। ठीक है, इसी के साथ में Mutual Fund में पैसा लगाएगा, इसी के साथ में बहुत सारी लेटेस्ट में स्कीमें चल रही हैं तो वहाँ पर लगाएगा। ठीक है, अब ऐसे में इस फंड मैनेजर है वो इस चीज़ में एक्सपर्ट होते हैं कि आखिर कौन सी company कितना यहाँ पर प्रॉफिट करेगी, क्योंकि वो इस चीज़ की पढ़ाई किए हुए होते हैं और वो इस चीज़ के बारे में अधिक जानकारी रखते हैं। ठीक है, और ऐसे में यह है कि ऐसे में अगर एक जगह से सोने के भाव गिर जाते हैं अलग स्टेट से, ठीक है, या फिर अलग देश से, या फिर ऐसे में Mutual Fund के जो पैसे हैं वो डूब जाते हैं एक के, ठीक है, और ऐसे में कोई भी स्कीम है वो डूब जाती है, ऐसे में किसी भी company के शेयर हैं वो डूब जाते हैं, ठीक है, तो अब ऐसे में लॉस हो जाता है। ठीक है, अब ऐसे में प्रॉफिट कब होगा, जैसे कि स्टॉक की बात कर लेते हैं, पच्चीस हज़ार रुपए के हमने स्टॉक खरीदे दस कंपनियों के। ठीक है, अब दस कंपनियों में से तीन कंपनियां लॉस कर देती हैं। ठीक है, बची क्या company सात, सात में से अगर तीन company का जो लॉस है वो रिपेयर करती हैं, बची कितनी, चार company, तो चार company हमें प्रॉफिट करके देंगी। ठीक है, तो इस तरीके से जो स्कीमें हैं वो यहाँ पर काम करती हैं। ठीक है, और Mutual Fund जो मैनेजर है वो इस तरीके से आपका पैसा निवेश करता है। ठीक है, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं स्टॉक की। ठीक है, ये जो फंड मैनेजर होता है वो अपनी कमीशन काटता है इस चीज़ की ही, ठीक है, क्योंकि वो इस चीज़ में एक्सपर्ट होता है। और ऐसे में हम किसी भी कंपनी के शेयर खरीदेंगे तो उसके बारे में हमें पहली बात तो जानकारी निकालनी पड़ेगी, ठीक है। इसी के साथ में हमें पता नहीं होता है और ऐसे में हम पैसे को डुबे सकते हैं, ठीक है। तो हमें किसी भी कंपनी के बारे में या फिर शेयर बाजार के बारे में हमें जानकारी नहीं होती है, तो हम सोचते हैं कि Mutual Fund में पैसे को लगा दें, ठीक है। तो ऐसे में यह है कि जब Mutual Fund में पैसे को लगा देते हैं, जो फंड मैनेजर हैं वो इस चीज़ के ऊपर काम करते हैं, क्योंकि वो इस चीज़ में एक्सपर्ट होते हैं। और ऐसे में ये है कि जो लॉस होने के चांसेस हैं वो डूब यानी कि कम हो जाते हैं बहुत ही, ठीक है, ना के बराबर, ठीक है। अब लॉस किस तरीके से हो जाता है, अगर लॉस होगा तब आपका Mutual Fund है, Mutual Fund में तब लॉस हो सकता है जैसे कि भारत में पैसा लगा हुआ है आपका, ठीक है, यानी कि अलग अलग कंपनियों में अलग अलग जगह है, ठीक है। और ऐसे में पूरा भारत लॉकडाउन हो जाता है, जैसे कि उस समय लगा था कोविड उन्नीस में, तो ना तो कोई आ सकता था ना कोई कहीं पर जा सकता था, कंपनी थी वो बंद थी, हर जगह यानी कि बंद था सिस्टम, ठीक है। तो ऐसे में जो शेयर बाजार है वो यहाँ पर क्रॉस हो जाता है, ठीक है। और ऐसे में यह है किसी भी कंपनी के जो शेयर हैं वो यानी कि गिर जाते हैं, डूब जाते हैं। तो ऐसे में यह है कि जो आपका Mutual Fund है वो यहाँ पर लॉस कर देता है, ठीक है। हालांकि अब ऐसा तो हमेशा नहीं होता है कि लॉकडाउन लग जाए हमेशा, ठीक है, तो आप समझ सकते हैं। तो आपको ये भी पता चल गया होगा कि लॉस कौन कौन सी कंडीशंस में हो सकता है। और इसमें मैं आपको एक बात कह सकता हूं कि जो आप एफडी कराते हैं उससे आपको अधिक बढ़कर ही रिटर्न मिलने वाले हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं video में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और आपको ये भी पता चलेगा होगा कि आपको Mutual Fund क्यों करना चाहिए कि नहीं चाहिए, Mutual Fund सही है कि नहीं है। तो दोस्तों और भी आपकी कोई भी जानकारी जानना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।